हे एब्रिवान कैसे हैं आप लोग वल्कम बेक टू माई चानल आज मैं आप लोगों के साथ एक ओडिसा का बहुत ही फेमस स्टीट फूड है उसकी रेसिपी से एर करने बाली हूँ नॉर्माली जैसे दही बड़ा बनता है उससे थोड़ा डिफ्रेंट है इसका रेसिपी तो चलिए बिना देरी की वे हुए स्टाट करते हैं रेसिपी तो फॉस्ट यहां पर मैं बड़ा बनाने के लिए उरट डाल का एक थिक बेटर बना ली हूँ और बेटर पूरा फाइनली पेस्ट नहीं होना चाहिए थोड़ा सा दरदरा रहना चाहिए और उसको एक बाल में निकाल ली हूँ और यहां पर मैं देरचमच चावल का आटा एड़ कर रही हूँ और चावल का आटा एड़ करने के बाद दोनों इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स करके फिर बहुत अच्छे से बेटर को फेंट लूगी बड़ा बनाने के लिए हमारे बेटर को बहुत अच्छी तरह से फेटना जरूरी है जिसके द्वारा ही हमारा बड़ा जो है फ्लपी और फुला फुला निकलेगा और फेंटने के बाद मैं यहाँ पे उसमें एड़ करूंगी कटा हुआ करी पत्ता और एक कटा हुआ ओनियन और दो चीली कटा हुआ ग्रीन चीली देन एक इंच का एक अद्रक ले लूँगी और उसे ग्रेट करके डालूँगी फिर एक पिंच हींग देन टेस्ट के वाइज सॉल्ट अइड करूंगी इन सारे इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स कर दूंगी देन मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं जीरा एड की हूँ और दो पिंच यहाँ पे मैं खाने बाला सोडा एड की हूँ तो सारे इंग्रेडियन्स को मिक्स करने के बाद यहां पर मैं एपए पेन ली हूँ और एपए पेन को अच्छे से गरम कर दी हूँ और एपए पेन में ही मैं बड़ा बनाने बाली हूँ बिना तले बड़ा बनाऊंगी एपेपेन में बनाने से बहुत ही कम तेल में हो जाता है बड़ा तो यहाँ पर एक एक स्पून में एक एक स्पून डाल दूँगी सारे होल में और डाल के ही ढख दूँगी इसे कुछ दिर के लिए 3-4 मिनिट के लिए लो फ्लेम में दिन ढखने के बाद ढखके 3-4 मिनिट के बाद यहाँ पर में थोड़ा थोड़ा सा 2-3 ड्रॉफ देल एड़ करके फिर सारे बड़े को पलड दूँगी दूसरे साइड पकने के लिए एक चुल में ये बड़ा जो है दही बड़ा जो है तलके ही बनाते हैं लेकिन मैं ज्यादा ओयली नहीं करना चाहती थी इसके लिए अपे पेन में ही थोड़ा थोड़ा ओयल में ही मैं बना रही हूँ ये बड़ा और सारे बड़े को दूसरे साइड भी पड़कने के लिए पलड दूँगी और यहां पर फिर मैं एक और एक कड़ाई में यहां पर मैं आलू की सबची बना रही हूँ जो आलू दम बोला जाता है एक चुल में वो आलू की सबची ही है उसको ही आलू दम बोला जाता है दिन हमारा बड़ा जो है रेडी हो गया है और आलू की सबची भी बन गया है और यहां पे मैं गरम पानी ली हूँ और उसमें एक चमच सॉल्ट एड़ कर दी हूँ और फिर सारे बड़े को सोक पानी में भीगो के छोड़ दूँगी पांच मिनिट के लिए बड़ा को गरम पानी में डाल के पांच मिनिट हो गया है उसके बाद सारा पानी में स्क्विज करके बड़े को और एक बलेट में निकाल दूँगी तो यहां पर मैं सारे बड़े को निकालने के बाद दही प्रिपेर करूँगी दही के लिए मैं ग्रैंडर जार में दही ले ली हूँ, नमक एड़ की हूँ और ग्रैंड कर लूँगी और एक बतन में निकाल के इसमें बहुत सारा पानी एड़ करूँगी और खट्टा दही ही लेना है और फिर यहाँ पर मैं करीपत्ता तोड़ के डाल दी हूँ फिर ग्रीण चिली कट करके डाल दूँगी जितना तीका खाना है उसी हिसाब से ग्रीण चिली डाल दीजेगा फिर उसमें डालूंगी मैं भुना हुआ जीरा और रेड चिली का पावडर यहां पर मैं तीन ही ग्रेड चिली डाली हूँ और फिर जीरा पावडर और रेड चिली और जीरा का पावडर डाली हूँ फिर उसके बाद सब इंग्रिडेंट्स को मिक्स करने के बाद बड़ा को डालके चार पांच घंटे के लिए छोड़ दूँगे उसे ढखके चार पांच घंटे छोड़ने के बाद ही जो बड़ा का टेस्ट है आएगा दही का फ्लेवर बड़े में आएगा चार पांच घंटे के बाद ही चार पांच घंटे के बाद हमारा दही बड़ा रेडी हो गया है दही बड़ा आलू दम और यहां पे मैं ले ली हूँ प्लेटिंग के लिए भूजिया प्लाक सॉल्ट एंड ग्रिन चिली पेस्ट ओनियन तो चलिए प्लेटिंग करते हैं तो यहां पे मैं कटोरी में बड़ा निकाल दूँगी निचोड के तो यहां पे मैं दही बड़ा खाने के बाद दही जो है उसको पिया जाता है ऐसे ही खाया जाता है ओड़ी सा में तो यहां पे मैं दही बड़ा निकाल दी हूँ एंड उसके बाद मैं यहां पे डाल दूँगी उसके उपर ग्रिन चिली का पेस्ट देन फिर आलू दम जो आलू का सबची है वो डालूँगी देन उसके बाद एड करूँगी उसके उपर डाल दूँगी ओनियन फिर डालूंगी उसके उपर भूजिया सॉरी ब्लाक सॉल्ट डालना है उसके बाद भूजिया डालना है and that's it हमारा दही बड़ा अलुदम रेडी हो गया है और इस तरह खाया जाता है उडिसा में दही बड़ा अलुदम और फिर दही बड़ा अलुदम खाने के बाद जो दही को इसे पिया जाता है इसमें फस्ट डाला जाता है काला नमक then green chili का पेस्ट then वो दही को डाल के पिया जाता है और उसका टेस्ट आप खाने के बाद पीने के बाद ही उसका टेस्ट आप लोगों को पता चलेगा तो गाइस ये था आज का दही बड़ा अलोदम मोड़ी सा फेमस दही बड़ा अलोदम की रेसिपी और घर में बनाईए और खाके जरूर कमेंट करके बताईएगा आज का रेसिपी कैसा लगा और अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर दे दीजीगा सब्सक्राइब भी कर दीजीगा थेंक्स पर वाचिंग मी बाई बाई टेक के